हालो फ्रेंस आज मैने आप लोग के लिए ले हो इडली दौशा का वैत्टर कैसे तयार करता है एकी वैत्तर में से ये दोनों बना सकते हैं तो चलो देखते हैं ये वैत्तर कैसे तयार करता है और ये वैत्तर में मैंने यूसी एर BOYL करें और कच्छा राइस कोई भी चावन मैंने एड़ने किया जो वीडियो में बताया इस तिलगे से हम बनाते हैं तो ये दोनों आसानी से हो सकता है और ये एकी बैतर में से दूसरा दिन भी इडली बना सकता है अगर वीडियो पसंद आगया तो लाइक करने के लिए शेयर करने के बूलनाने जाता पसंद आखिया तो सब्सक्राइब करने के लिए भी बूलनाने एचला देखते हैं इडियो कैसे हम बैतर सिग्यार किया है मैंने इदर एक वीड के लिए एक साथ इटली के लिए भी दोशे के लिए भी बैतर बनाकर रखते हैं वो कैसे है देखते हैं उसक के लिए मैंने इदर एक ग्लास का चार ग्लास चावल लेते हैं, तो जो चावल है पॉलम है नाम ये चावल का, तो बॉल ट्राइस है, चार ग्लास चावल, चार ग्लास चावल के लिए एक ग्लास उड़ता, एक पेबिल स्पूर साबूत मेती, ये सब अच्छे से वाश खरने के बार, एक साथी मैंने विकोने के लिए हमेशा रखती हूँ, विकोने के लिए भी पानी ऊपर तक खाना चाहिए, उतना पानी में विकोने के लिए रखते हैं, लास्च में ओई पानी में हम पीस दें, तो एक्स्ट्रा पानी एड करने का जरुवत नहीं पड़ेगा, अगर काम हो गया तो आप अलग पानी डाल सकते हैं। विकोनी के लिए रखनी के बाद आपको दिखाती हूँ। चार पांच गड़ा तो कम से कम पांच गड़ा तो रखना ही पड़ेगा। विकोनी के बाद हम अभी पीष्णी के लिए श्रू कर देंगे। बॉल्रेस उडटड़ अक्का मेथी। यह भी पांच छे गड़े के लिए मैंने रखी थी। मैंने बिगोया हुआ चावल उडटड़ मेथी सब इस तरिये का पक्तर में ग्रैंडर बोलते हैं। उसमें पीष्णी के लिए जा रही हूँ। आप लोग के पास यह नहीं है तो मिक्सर का जार में भी कर सकते हैं। मिक्सर का जार में पूर्य बर्ना नहीं आदाई डालकर पीष कर लेना है। इस पिस्तरगे से बंद करना है अभी मैंने इसका अंदर एक ग्लस पानी डाला हुआ है सुच्चान करना है यह चालू हो गया अब इसका अंदर हम थोड़ा थोड़ा डाय देने अच्छे से पीस लिया अब लोग देख सकते हैं अभी हम इसको निखाल देंगे मैंने फूर्य पीस लिया बर्तन में निकल कर रखी हूँ अभी मैं दिखाती हूँ कितना इसमें पानी है ज्यादा पानी नहीं डाला अभी ये दिन का टाईम है सुबह का साड़े आठ बजए है हम शाम को देखते हैं वो कितना फर्मन्ड हो गया ये अच्छे से फर्मन्ड होना है ये अभी अच्छे से फर्मन्ड हो गया देख सकते हैं इस तरह से अपि मैं कल सुबह बनाने के लिए जा रहे हूँ तो अभी ये निकालकर फ्रिज का अंदर रखती हूँ